भारत के नदी बांध, जिसे कि हम dams of india भी बोलते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है indian geography का। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स हर exam में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ आइडिया दे देता हूँ बांध के बारे में। सबसे पहले फ्रेंड्स हम ये जानते हैं कि बांध क्या होते हैं। बांध एक प्रकार से अवरोधक होते हैं जो नदी के जल प्रवाह को रोकने का काम करते हैं। बांधों को बनाने के विभिन्न उद्देश्य हैं, जैसे कि सिंचाई, विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण आदि। एक बांध के अनेक उद्देश्य होते हैं, इसलिए विभिन्न बांध को बहुउद्देश्य परियोजनाएं भी कहा जाता है। अब फ्रेंड्स हम बांधों के महत्व के बारे में जान लेते हैं। बांध जो है फ्रेंड्स ये स्वच्छ ऊर्जा के स्रोत हैं, क्योंकि फ्रेंड्स ये बांध से जो भी एनर्जी प्रोड्यूस होती है ना वो पोल्यूशन फ्री होता है, इसलिए हम कहते हैं कि बांध स्वच्छ ऊर्जा का स्रोत है। बांध और जलमार्ग जल को संचित कर सिंचाई के लिए जल प्रदान करते हैं, ये भी आपको याद रखना है। उन क्षेत्रों में जहां पानी और बारिश प्रचुर मात्रा में नहीं होती है, नदियों और बांधों के जल का उपयोग नहरों द्वारा सिंचाई करने के लिए किया जाता है। बाढ़ को रोकने में सहायक होते हैं नदी बांध। बांधों में जमा जल को पेयजल के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अब फ्रेंड्स हम भारत के जो बांध हैं इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ, इसके बाद हम एमसीक्यू करेंगे, ठीक है। पूरा वीडियो फ्रेंड्स आप ज़रूर देखना, ये टॉपिक आपका मैं कंप्लीट करवा दूंगा इसी वीडियो में। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत में 4407 बड़े बांध हैं जो कि चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद दुनिया में तीसरे नंबर पर है। महानदी पर बना ओडिशा का हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है, हीराकुंड बांध है। किस नदी पर है? महानदी पर। तमिलनाडु में कलनई बांध भारत का सबसे पुराना बांध है, यह कावेरी नदी पर बना है और लगभग 2000 साल पुराना है। तो अगर आपसे exam में पूछा जाए बताओ भारत का सबसे पुराना बांध कौन सा है, तो आपका आंसर होगा कलनई बांध, जिसे कि हम ग्रैंड एनिकट भी बोलते हैं। तमिलनाडु में है, कावेरी नदी पर स्थित है। ये आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क करिए। कई बार फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एसएससी में पूछा जा चुका है, भारत का सबसे पुराना बांध। भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना का नाम है भाखड़ा नांगल परियोजना, जो कि सतलुज नदी पर स्थित है। भाखड़ा नांगल बांध का जहां जल संग्रह किया जाता है उसे गोविंद सागर झील के नाम से भी जाना जाता है। अगला अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है जिसकी ऊंचाई 260.5 मीटर है? आंसर होगा टिहरी बांध उत्तराखंड में है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध ओडिशा में।
टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? भागीरथी और भिलांगना। विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा बांध है? आंसर है भाखड़ा बांध जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है, जिसकी ऊंचाई है 226 मीटर। इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क करना। नेक्स्ट है हमारा, भारत के किस प्रधानमंत्री ने बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर कहा था? काफी बार पूछा गया है, जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, यूएसए की टीवीए यानी कि टेनेसी वैली अथॉरिटी जैसी परियोजना भारत में कौन सी है? आंसर है दामोदर घाटी परियोजना। नेक्स्ट है, कौन सी परियोजना राउरकेला स्टील संयंत्र के लिए बिजली उपलब्ध कराती है? आंसर है हीराकुंड नदी, हीराकुंड बांध परियोजना। इसको भी आप डबल स्टार मार्क करना। भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर। विश्व की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है जो पूर्णतः स्तरीय है? आंसर है इंदिरा गांधी कैनाल। और फ्रेंड्स, हम ना जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो हम एमसीक्यू फॉर्मेट में अब डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, एक एक क्वेश्चन आप एग्जाम से रट लेना, इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बगलिहार बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, चेनाब नदी पर। चेनाब नदी पर फ्रेंड्स बगलिहार बांध स्थित है, ये आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन चलेंगे। कैसे? बगलिहार बांध किस नदी पर है? चिनाब नदी पर। एग्जाम में तो पूछा जाता ही है। अगर आपसे पूछा जाए बगलिहार बांध किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है, आपका आंसर होगा बगलिहार बांध जम्मू कश्मीर में स्थित है। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी, सतलुज नदी पर स्थित है भाखड़ा नांगल बांध। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए भाखड़ा नांगल बांध किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश और पंजाब राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन, चमेरा बांध किस नदी पर स्थित है? काफी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन ए, रावी नदी। रावी नदी पर स्थित है चमेरा बांध। और इसी के साथ एग्जाम में कई बार पूछा गया है चमेरा बांध किस राज्य में है? आप बोलोगे भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है चमेरा बांध। अगला क्वेश्चन, दुलहस्ती बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, चिनाब नदी पर। चिनाब नदी पर स्थित है दुलहस्ती बांध। और दुलहस्ती बांध कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। अगला क्वेश्चन, फरक्का बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी, गंगा नदी पर स्थित है फरक्का बांध। अगर हम बात करें फरक्का बांध की, किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल राज्य में है। अगला क्वेश्चन, गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चंबल नदी पर। चंबल नदी पर स्थित है गांधी सागर बांध। और गांधी सागर बांध किस राज्य में है? मध्य प्रदेश राज्य में है। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा, सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड हैं। हर एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और आपकी Ravi Sir ने बहुत मेहनत करी है सभी बेस्ट क्वेश्चन इस वीडियो में डालने के लिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए महानदी नदी पर स्थित है हीराकुंड बांध। और किस राज्य में है हीराकुंड बांध? ओडिशा राज्य में। और एक क्वेश्चन है एसएससी में पूछा गया था हाल ही में कि जो हीराकुंड बांध है वो ओडिशा के किस शहर में है? आपका आंसर होगा संबलपुर शहर। एसएससी सीजीएल का क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन, हिडकल बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी घाट प्रभा नदी पर स्थित है हिडकल बांध। और हिडकल बांध कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य में। इडुक्की बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी पेरियार नदी। पेरियार नदी पर स्थित है इडुक्की बांध। और इडुक्की बांध किस राज्य में है? केरल राज्य में। इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क करना, किस राज्य में है बांध काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया, और किस नदी पर है इडुक्की बांध ये भी काफ़ी बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, हथनी कुंड बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए यमुना नदी पर। अगला क्वेश्चन, कालिंदी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कालिंदी नदी पर स्थित है कालिंदी बांध। और किस राज्य में है? ये इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक राज्य में है कालिंदी बांध। किशनगंगा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए झेलम नदी पर। झेलम नदी पर स्थित है किशनगंगा बांध। और किशनगंगा बांध कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। महात्मा गांधी जल विद्युत बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी शरावती नदी पर महात्मा गांधी जल विद्युत बांध स्थित है। और महात्मा गांधी जल विद्युत बांध कर्नाटक राज्य में है। अगला क्वेश्चन, मैटूर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कावेरी नदी पर स्थित है मैटूर बांध। और अगर हम बात करें मैटूर बांध की, मैटूर बांध तमिलनाडु राज्य में है। सागर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी मंजीरा नदी पर स्थित है निजाम सागर बांध। निजाम सागर बांध आंध्र प्रदेश राज्य में है। अगला क्वेश्चन, ओंकारेश्वर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी नर्मदा नदी पर स्थित है ओंकारेश्वर बांध। और ओंकारेश्वर बांध कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन बी नर्मदा नदी पर स्थित है सरदार सरोवर बांध। और सरदार सरोवर बांध कहाँ पर है? गुजरात राज्य में। श्रीशैलम बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कृष्णा नदी पर स्थित है श्रीशैलम बांध। और अगर हम बात करें श्रीशैलम बांध की, श्रीशैलम बांध कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश राज्य में।
अगला क्वेश्चन, तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन बी, बराकर नदी पर स्थित है तिलैया बांध। तिलैया बांध झारखंड राज्य में है, ये भी आपको याद रखना है। टिहरी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, भागीरथी वह भिला, भिलांगना नदी पर स्थित है टिहरी बांध, और टिहरी बांध है उत्तराखंड राज्य में। इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क कर लेना। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि अगर आपने करंट अफेयर पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है Current Affairs बाय रवि। इस यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने Current Affairs पढ़ना है। और यहाँ पर मैंने Polity की सीरीज़ भी स्टार्ट कर दी है। और इसी के साथ अगर आप एस एस सी की एस एस सी exam की तैयारी कर रहे हो उसका चैनल है Ravi S S C GK express, तो इसको भी सब्सक्राइब कर लें अगर आप एसएससी exam की तैयारी कर रहे हो तो। अगला क्वेश्चन, थीन बांध या बोल सकते हो रंजीत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए, रावी नदी पर स्थित है थीन बांध या बोल सकते हो रंजीत सागर बांध कहाँ पर है? पंजाब में। अगला क्वेश्चन, टनकपुर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, शारदा नदी या बोल सकते हो महाकाली नदी पर स्थित है टनकपुर बांध। और टनकपुर बांध कहाँ पर है? उत्तराखंड राज्य में। अगला क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, तुलबुल बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, झेलम। झेलम नदी पर स्थित है तुलबुल बांध। और आपको बताना चाहता हूँ तुलबुल बांध कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। उरी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, झेलम नदी पर स्थित है उरी बांध। और उरी बांध कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन डी, चंबल नदी पर। और जवाहर सागर बांध किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में। अगला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, किस प्रकार का बांध एक विशिष्ट क्षेत्र से पानी को बाहर करने के लिए बनाया गया एक अस्थायी बांध है? सही आंसर है ऑप्शन ए, कॉफर बांध। ये आपको याद रखना है, कॉफर बांध क्या होता है? एक विशिष्ट क्षेत्र से पानी को बाहर करने के लिए जो अस्थायी बांध होता है ना, उसको कॉफर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन ए, कृष्णा नदी पर है अलमाटी बांध। अलमाटी बांध कहाँ पर है? कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन, पोंग बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन ए, व्यास नदी पर स्थित है पोंग बांध। और पोंग बांध कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, रेणुकाजी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, गिरी नदी पर स्थित है रेणुकाजी बांध। रेणुकाजी बांध है उत्तराखंड राज्य में। अगला क्वेश्चन, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी, बेतवा नदी पर। रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी पर है और ये बांध किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी चंबल नदी पर। और राणा प्रताप सागर बांध है राजस्थान राज्य में। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि सर आपकी आपको आपके Ravi Sir की वीडियो कैसी लगती है। और आप मेरा आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, Ravi Study IQ GK नाम से है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप क्विज लगा सकते हो, ठीक है, क्विज लगा सकते हो आप। अगला क्वेश्चन, सलाल बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए चिनाब नदी पर सलाल बांध स्थित है। सलाल बांध है जम्मू कश्मीर में। शिव समुद्रम बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कावेरी नदी पर है शिव समुद्रम बांध। शिव समुद्रम बांध कर्नाटक राज्य में है। अगला क्वेश्चन, शबरीगिरी बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए पंबा नदी पर। शबरीगिरी बांध पंबा नदी पर है और शबरीगिरी बांध किस राज्य में है? केरल राज्य में। अगला क्वेश्चन, उकाई बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन डी ताप्ती नदी पर स्थित है उकाई बांध और उकाई बांध है गुजरात राज्य में। अगला क्वेश्चन, भीमा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी पवना नदी पर स्थित है भीमा बांध और भीमा बांध है महाराष्ट्र राज्य में। बालीमेला बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए सिलेरू नदी पर स्थित है बामी बालीमेला बांध। अगला क्वेश्चन, बान सागर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी सोन नदी पर स्थित है बान सागर बांध, जो कि है मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, छिंडकल बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन सी घाट प्रभा नदी पर। छिंडकल बांध है कर्नाटक राज्य में। छोम बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी कृष्णा नदी। और छोम बांध किस राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में। अगला क्वेश्चन, नाथपा झाकड़ी बांध काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। नाथपा झाकड़ी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए सतलुज नदी पर स्थित है नाथपा झाकड़ी बांध। हरिके बैराज बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन सी सतलुज और व्यास नदी पर हरिके बैराज बांध है और ये पंजाब राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन बी नर्मदा नदी पर और इंदिरा सागर बांध है मध्य प्रदेश राज्य में। फ्रेंड्स अभी भी आपको मैं बता रहा हूँ, एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन चल रहे हैं, कौन सा बांध किस नदी पर है और कौन सा बांध किस राज्य में है, दो तरीके से क्वेश्चन चल रहे हैं इस वीडियो में, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोनों तरीके से एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये एग्जामिनर की मर्जी है वो किस तरीके से पूछे।
चाहे इस तरीके से पूछे जैसे करवा रहा हूँ या फिर राज्य देकर पूछे, ठीक है। तो दोनों तरीके से फ्रेंड्स आप पढ़ लो, ठीक है। जो जो आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ ब्रैकेट में, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आएगा इस टॉपिक से। अगला क्वेश्चन, जायकवाड़ी बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए गोदावरी नदी पर, और जायकवाड़ी बांध है महाराष्ट्र राज्य में। किशाऊ बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए टोंस नदी पर स्थित है किशाऊ बांध। किशाऊ बांध है हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन, कदाना बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी माही नदी पर स्थित है कदाना बांध। और कदाना बांध कहाँ पर है? गुजरात राज्य में। अगला क्वेश्चन, कोल डैम बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए सतलुज नदी पर। सतलुज नदी पर है कोल डैम बांध, और कोल डैम बांध कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, कृष्णा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए कावेरी नदी पर कृष्णा सागर बांध स्थित है। कृष्णा सागर बांध है कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन, कोयल कोरो बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन बी दामोदर नदी पर स्थित है कोयल कोरो बांध। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें कोयल कोरो बांध की किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल राज्य में है। अगला क्वेश्चन, पंचेतहील बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए दामोदर नदी पर पंचेतहील बांध स्थित है। पंचेतहील बांध है पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन, अपर पैन गंगा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए पैन गंगा नदी पर। और पूछा जाए कि किस राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में है। अगला क्वेश्चन, बारगी बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए बारगी नदी पर। बारगी बांध है मध्य प्रदेश राज्य में। भद्रा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी भद्रा नदी पर, और भद्रा बांध है कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबल बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी चंबल नदी पर। और आपको बताना चाहता हूँ चंबल बांध किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में। गंडक बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए गंडक नदी पर। गंडक नदी पर स्थित है गंडक बांध, और गंडक बांध है बिहार राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, घाट प्रभा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए घाट प्रभा नदी पर। घाट प्रभा बांध घाट प्रभा नदी पर है और यह है कर्नाटक राज्य में। गिरना बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी गिरना नदी पर। देखो फ्रेंड्स, ये जो बांध है ना गिरना बांध, ऑप्शन में दे रखा गिरना नदी, ये तो आप आसानी से पता कर लोगे कि हाँ गिरना नाम, गिरना बांध तो गिरना नदी पर ही होगा, लेकिन आपसे पूछा जाएगा बताओ किस राज्य में है, तो आप बोलोगे महाराष्ट्र राज्य में।
इंदिरा गांधी नहर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए सतलुज वह ब्यास के संगम पर, और यह है पंजाब राज्य में। और फ्रेंड्स आप ना हमारी पेड पीडीएफ ज़रूर बाय कर लेना। वेबसाइट है www.ravibooks.pdf.com। यहाँ फ्रेंड्स आप ना हमारी हर सब्जेक्ट की जो पेड पीडीएफ है वो बाय कर सकते हो। Polity, history, geography, computer, current affairs की आपको गूगल पे सर्च करना है www.ravibooks.pdf.com। अगला क्वेश्चन, बांध के संबंध में जलग्रहण क्षेत्र का स्थान कहाँ होता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी बांध के पीछे। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बांध के संबंध में जलग्रहण क्षेत्र होता है बांध के पीछे। अगला क्वेश्चन, काकरापार बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी ताप्ती नदी पर काकरापार बांध है, और काकरापार बांध है गुजरात राज्य में। लखवर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी यमुना नदी पर है लखवर बांध, और लखवर बांध है उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिंगन मक्की बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी शरावती नदी पर है लिंग लिंगन मक्की बांध, और लिंगन मक्की बांध है कर्नाटक राज्य में। अगला क्वेश्चन, माता टीला बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी बेतवा नदी पर है माता टीला बांध। माता टीला बांध है उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश में स्थित। मंडी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए व्यास नदी पर, और मंडी बांध किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, श्री महेश्वर जल विद्युत बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए नर्मदा नदी पर है श्री महेश्वर जल विद्युत बांध, और यह है मध्य प्रदेश राज्य में। अगला क्वेश्चन, नागार्जुन बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए कृष्णा नदी पर है नागार्जुन बांध। नागार्जुन बांध है आंध्र प्रदेश राज्य में। अगला क्वेश्चन, नीमो बाग नीमो बाजगो बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी सुरु नदी पर, और ये बांध कहाँ पर है? लेह में। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है हमारा, पोचमपाद बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोदावरी नदी पर, और पोचमपाद बांध कहाँ पर है? तेलंगाना राज्य में। रामगंगा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए रामगंगा नदी पर, और रामगंगा बांध है उत्तराखंड राज्य में। जवाई बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी जवाई नदी पर, और जवाई बांध है राजस्थान राज्य में।
अगला क्वेश्चन, कोयना बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कोयना नदी पर है कोयना बांध। कोयना बांध है महाराष्ट्र राज्य में। मालप्रभा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए मालप्रभा नदी पर और मालप्रभा बांध है कर्नाटक राज्य में। अगला क्वेश्चन, मयूराक्षी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए मयूराक्षी नदी पर। मयूराक्षी बांध कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर, नर्मदा घाटी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए नर्मदा नदी पर और यह है मध्य प्रदेश राज्य में। पेरियार बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी पेरियार नदी पर और पेरियार बांध है केरल राज्य में। पाइकर बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए पाइकर नदी पर और पाइकर बांध है तमिलनाडु राज्य में। अगला क्वेश्चन, रंगित नदी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए रंगित नदी पर और रंगित नदी बांध है सिक्किम राज्य में। तवा बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी तवा नदी पर और तवा बांध है मध्य प्रदेश राज्य में। तीस्ता नदी घाटी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीस्ता नदी पर और तीस्ता नदी घाटी घाटी बांध है सिक्किम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उमियाम बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी उमियाम नदी पर और यह है असम राज्य में स्थित। लास्ट में दो क्वेश्चन का आप सभी के लिए टेस्ट भी है। व्यास बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन सी व्यास नदी पर और व्यास बांध है पंजाब राज्य में। साबरमती बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन ए साबरमती नदी पर और साबरमती बांध है गुजरात राज्य में। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 85 क्वेश्चन करवाए, ठीक है। अब दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, चमेरा बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है टेस्ट का, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने अपना फीडबैक भी जरूर देना है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। वीडियो हो चुकी है कंप्लीट और आप सभी के लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट भी है। आप सभी कह रहे थे Ravi Sir आप लाइव आइए, ठीक है, आप इतना अच्छा पढ़ाते हैं, लाइव आइए एक बार। तो मैं लाइव आ चुका हूं अपने ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर जिसका नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स। तो फ्रेंड्स ये मेरा ब्लॉगिंग चैनल है जो कि मैंने सिर्फ आप सभी के भरोसे स्टार्ट किया है कि आप सभी इसको सपोर्ट ज़रूर करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के बाद इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। यहाँ पे आप Ravi Sir के ब्लॉग्स देख सकते हो और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, Ravi Aditi blogs YouTube channel को, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी जितने भी चैनल्स हैं उनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी आप इस चैनल जो मेरा Ravi Study IQ GK channel है ना मेन वाला, इसके जब चैनल वाले ऑप्शन में जाओगे वहाँ पे आपको सभी चैनल मिल जाएंगे, उनको भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है फ्रेंड्स। और आपको बताना चाहता हूँ कि आपको हर वीडियो का जो पीडीएफ है, नोट्स है, हमारे एप्लीकेशन पे मिल जाएगा जिसका नाम Ravi Study IQ GK है। आपको प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करना है, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, और अब हमारी पेड पीडीएफ वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ से आप ले सकते हो, ठीक है। Ravi books P D F dot com Google पे जाके आपको ये सर्च करना है, ठीक है फ्रेंड्स। Telegram, फेसबुक, Instagram पे हमसे जुड़ सकते हो, Ravi Study IQ GK नाम से है, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर भी ज़रूर करना इस वीडियो को, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हो। Ravi Study IQ GK पे बेस्ट कंटेंट फ्री में दिया जाता है हमारे इस चैनल के ऊपर। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.